भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी यानी परवर्तिनी एकादशी 17 सितंबर दिन शुक्रवार को है। इसे वामन एकादशी या जल झूलनी एकादशी भी कहा जाता है। आज के दिन परिवर्तिनी एकादशी व्रत की कथा सुनते हैं। तो परिवर्तिनी एकादशी की व्रत कथा कुछ इस तरह से है। एक बार एक युद्ध में बाली ने इंद्र को हराया और निर्विवाद नेता बन गया और इस तथ्य ने उन देवताओं को झकझोर दिया जो जानते थे कि असुरों के शासन में देर सबेर सृष्टि का विनाश असंभवी था। इसलिए उन्होंने भगवान विष्णु से हस्तक्षेप करने और देवलोक और पृथ्वीलोक को बाली के नियंत्रण से पुनः प्राप्त करने की अपील की। हालांकि चूंकि बाली विष्णु का भक्त और एक उदार राजा था, इसलिए भगवान विष्णु ने उसकी भक्ति का परीक्षण करने का फैसला किया। तो भगवान विष्णु ने अपना पांचवा मुख्य अवतार वामन लिया और बाली के दरबार में उपस्थित हुए। राजा का अभिवादन करने के बाद वामन ने सोचा कि क्या बाली उसे वह भूमि दे सकता है जो वह अपने छोटे पैर से तीन बार ढकेगा, और राजा तुरंत उसे भूमि का टुकड़ा प्रदान करने के लिए तैयार हो गया। दिलचस्प बात यह है कि बाली के गुरु शुक्राचार्य को पता चला कि वामन कोई और नहीं बल्कि भगवान विष्णु थे, इसलिए उसने राजा को चाल के खिलाफ चेतावनी दी, लेकिन बाद वालों ने अपने शब्दों को वापस लेने से इनकार कर दिया। इसके बाद वामन ने पहला कदम उठाया और पृथ्वी को ढक लिया और दूसरे के साथ उसने आसमान पर कब्जा कर लिया और चौथी की ओर कदम रखना ही चाहता तो तीसरा कदम कहाँ रख जाए। तो आखिरकार बाली ने महसूस किया कि वामन कोई और नहीं बल्कि भगवान विष्णु थे, इसलिए उसने हार मान ली और अपना सिर समर्पण कर दिया। अंत में भगवान विष्णु ने अपना पैर बाली के सिर पर रखा और उन्हें पाताल लोक भेज दिया। श्री कृष्ण ने युधिष्ठिर से कहा कि जो लोग परिवर्तनी एकादशी का व्रत रखते हैं और भगवान विष्णु की पूजा करते हैं उनको समस्त पापों से मुक्ति मिलती है। ये थी परिवर्तनी एकादशी की व्रत कथा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Hare Krishna. Thanks for watching.